Hello, welcome to our YouTube channel Mahatma educator. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Question Paper Leak होगा या नहीं होगा। ठीक है, आपका जो Bihar Board का क्वेश्चन पेपर है Class 12th का है, वो लीक होगा या नहीं होगा, या फिर Class 10th का लीक होगा या नहीं होगा। ठीक है, और ये भी बताएं कि पिछले साल लीक हुआ था या नहीं हुआ था, उससे पहले लीक हुआ था या नहीं हुआ था। ठीक है, तो आपको तो सबसे पहले हम ये बात बता देना चाहते हैं कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, क्वेश्चन पेपर पहले जो है, जैसे कि 2016 में हो गया, 2017 में हो गया, आपका बहुत सारा क्वेश्चन, बहुत लोग Question Paper Leak कर देते थे। ठीक है, मतलब कि जो वहाँ में, अ, टीचर लोग होते थे वही लोग लीक कर देते थे। लेकिन अब जब 2018 के बाद, ठीक है, जब, जब इस चीज़ पे ध्यान दिया गया, जब Bihar Board पे ध्यान दिया गया, ठीक है, तब से जो है आपका क्वेश्चन लीक नहीं होता है, चाहे किसी भी कीमत पे आपका क्वेश्चन लीक नहीं होता है। ठीक है, अ, जब भी आपका वहाँ पे एग्ज़ाम के Centre पे जो है ना, सुबह में जो है क्वेश्चन पेपर आता है। ठीक है, सुबह में क्वेश्चन पेपर आता है और मजिस्ट्रेट लेकर आते हैं, और मजिस्ट्रेट जो आते हैं वो सीधा आके Centre पे क्वेश्चन देते हैं। ठीक है, तो ये बात समझ लो कि Question Paper Leak नहीं होता। और कुछ लोग अफवाह भी फैलाएंगे, कुछ यूट्यूब पे वीडियो भी आएगा कि लीक क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन देख लो। तो ये सब जो है ना, ये सब आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन रहते हैं और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में कुछ ऐड कर करके आपको दे दिया जाता है गुमराह करने के लिए। और कुछ लोग तो इस पे पैसा भी कमाते हैं कि भाई साहब इतना पैसा दो हम आपको क्वेश्चन देंगे। तो ये सब के चक्कर में मत पड़ना, क्वेश्चन में कोई हेराफेरी नहीं होता। देखो ये आनंद किशोर जी जो है चेक कर रहे हैं, ठीक है, खुद से जाके चेक कर रहे हैं। तो इनका जहाँ पे Centre है देखो, और ये जो चीट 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 पुर्जा होता है, ठीक है, तो ये चीट पुर्जा वाला भी सिस्टम नहीं है। अब चीट पुर्जा कुछ लेके नहीं जाना, अगर लेके जाते हो तो पकड़े जाओगे, तो फिर 3 साल के लिए आपको बैन कर दिया जाएगा, एग्जाम आप 3 साल के लिए नहीं दे सकते हो, ठीक है, और 3 साल आपका बर्बाद हो जाएगा। तो इस तरीके का जो चीट पुर्जा है, ये चीट पुर्जा आप लेके कभी मत जाना, ठीक है। और इसीलिए जो है आपका, अ, जूता भी पहन के नहीं जाना है। आप कोशिश करना कि चप्पल पहन के जाए हम एग्ज़ाम देने, चप्पल पे जाओगे कोई दिक्कत नहीं। अगर जूता पहन के जाते हो, मोज़ा पहन के जाते हो, जूता मोज़ा दोनों खुलवा के रख लिया जाएगा और दूसरा आएगा पहन के निकल जाएगा, आपका जूता गया काम से, ठीक है। तो मंदिर से भी बुरा हालत है यहाँ पे, मंदिर, मंदिर पे तो मिल भी जाता है आपका, लेकिन यहाँ पे मिलेगा भी नहीं जूता, ठीक है। तो एकदम संभल के। और ये देखो इस तरीके का जो छपैया होता था, ठीक है, लोग जो आपके गार्जियन जाते थे, अ, जाते हैं पहुँचाने जाते हैं आपको, तो पहले बहुत होता था कि बहुत लोग गए, एक, एक स्टूडेंट को पहुँचाने 10-10 लोग जाते थे, ठीक है। तो अब वैसा नहीं होता है। अब उस तरीके, अब आप गए वहाँ अंदर में, उसके बाद आपके गार्जियन को मिलने का मौका भी नहीं मिला। देखो इस तरीके से जो ऊपर चढ़ चढ़ के लोग चीट करवाता था, तो अब ये सब सिस्टम नहीं है। अब कोई भी चढ़ चढ़ के चीट नहीं करवा सकता है। इस तरीके का अब एकदम बैन हो गया है, बंद हो गया है। आपके Centre के चारों तरफ पुलिस रहते हैं, ठीक है, और एकदम बाहर से माहौल एकदम कड़क रहता है, कोई भी आसपास नहीं घूमता है, ठीक है। कोई भी, चाहे वो वहाँ का लोकल ही क्यों ना हो, नहीं घूमेगा, ठीक है। और एक बात और, जो भी पुलिस रहते हैं उनको एकदम दिया रहता है कि अगर कोई भी करे तो कोई भी अगर यहाँ पे हुड़दंग मचा रहा है तो उसको मारना है, ठीक है। तो ये सब की अफवाह से बचो, ये सब जो है ना फेक है, सब कुछ फेक है, ठीक है। तो फेक चीज़ों से बचो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।